आप लोग में कई सारे लोग मुझे कमेंट करके बोलते हो कि भाई लाइब स्ट्रीम करते हैं कि हमारा मोबाइल बहुत ज़्यादा हीट होता है तो इसका कोई सोलुशन बताओ तो चलो ठीक है आज कि छोटी सी प्यारी सी वीडियो में मैं आप लोग कुछ ऐसी चीजे बताओं जो आप लोग कर सकते हो लाइब स्ट्रीम करते वक्त जिससे कि आपका मोबाइल जो है वो कम हीट होगा देखो सबसे पहले समझने वाली बात यह है कि मोबाइल हीट होता क्य आजाएगा तो सेम वैसे मोबाइल के साथ ही होता है तो हमको यही काम को कम करना जिससे मोबाइल की प्रोसेसिंग पावर कम यूज हो और उसको पर कम लोड आए और वो कम हीट हो अब यह करने के लिए आप जो सबसे पहला काम कर सकते हो यह है कि आप जो भी रिजोलुशन म कि मैं वताओंगा वह ट्राइ करो स्ट्रीम का रिजोलुशन थोड़ा कम करने से बहुत ज्यादा एफेक्ट पडता है हमारे फोन पे आने वाले लोड पे तो थोड़ा सा रिजोलुशन कम कर दो ताकि अपकर फोन पर थोड़ा कम हीट हो तो आप सेकेंड जो सेटिंग है ज थोड़ा कम हीट हो, bit rate आप जब कम करोगे तो आपकी stream की quality भी decrease होगी, बट आपका mobile हीट नहीं होगा, वीडियो के bit rate को आप किसी भी live streaming app में adjust कर सकते हो, जैसे कि अगर आप समधलो turnip app से live stream करते हो, जब भी आपकी live stream on रहती है, जब आपकी live stream चालू रहती है, तो एक बार आप turnip का जो icon होता है, जो उसका logo दिखाई देता है screen के, उस पे एक बार click करो, वहाँ पे आपको नीचे blur blur live stream आपकी दिखाई देगी, अब अगर आप लोगों को थोड़े से bonus solution बता हो, तो आप जब भी live stream कर रहो ऐसे जगे बैट के live stream करो, जो जगा थोड़ी सी ठंडी हो, ऐसे room में बैट के live stream करो, जो room थोड़ा सा ठंडा हो, और आप जब भी live stream कर रहो हो, तो आपने mobile का कप आपका game भी अटकता है, तो उमीद करता हूँ यार, ये वीडियो आप लोगों के लिए helpful रहेगी, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, और अगर आप लोगों अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो वो भी ज़रूर कर दो, so that आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहे, ये वीडियो को आप लोगों यह एंड करते हैं, मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाए बाए